Redmi Note 12 Pro Plus जो स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है, इस प्राइस रेंज में अभी तक कोई भी फोन जो है मौजूद नहीं है। जैसे कि इस फोन में रहने वाला है 200 मेगापिक्सल कैमरा, उसी के साथ इनबॉक्स आता है 120 वाट की एडेप्टर के साथ, जो फोन को फुल चार्ज कर देगा सिर्फ 20 मिनट में। लेकिन यार बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है Redmi Note 12 Pro Plus और iQOO Neo 6 लेकर। मुझे तो पता है आप कंफ्यूज है, इसलिए इस वीडियो को देख रहे हो। अगर आप ये वीडियो एंड तक देखते हो तो आपका डाउट जो है पूरी पूरी क्लियर हो जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ। तो चलिए दोस्तों कंपैरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से। अब भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। देखो यार प्राइस के हिसाब से यहाँ पर सबसे अच्छा डिस्प्ले ऑफर कर रहा है Redmi। ऐसे भी इसका डिस्प्ले का साइज जो है थोड़ा सा बड़ा देखने को मिल जाएगा, 6.67 inch full HD plus AMOLED panel के साथ आता है, जिसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। और इसका डिस्प्ले जो है डॉल्बी विजन को सपोर्ट करता है, एच डी आर टेन प्लस का सर्टिफिकेशन और वाइड वाइन एल वन का सर्टिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। 900 निट्स पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। जब इस फोन को आउटडोर में या डायरेक्ट सनलाइट पर यूज करोगे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। iQOO Neo 6 भी इतना बेकार के डिस्प्ले के साथ नहीं आता है। डिस्प्ले के साइज की तरफ देखा जाए 6.62 inch full HD plus AMOLED panel रहने वाला है, जिसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। इसमें भी आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो, लेकिन अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो तो आपके लिए परफेक्ट डिस्प्ले ऑफर कर रहा है Redmi। अगर आप गेमर हो, आप कंफ्यूज हो ये दोनों फोन लेकर, तो चलिए दोस्तों आपका कंफ्यूजन मैं क्लियर कर देता हूँ। अगर आप PUBG मोबाइल या BGMI जैसा गेम को खेलते हो तो आपके लिए परफेक्ट फोन जो रहने वाला है iQOO Neo 6, क्योंकि ये जो फोन आता है Qualcomm Snapdragon की तरफ से 870 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 7 नैनोमीटर पर बना हुआ है और इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 3.2 गीगाहर्ट्ज में। इसमें आप PUBG मोबाइल जैसा गेम को 90 एफपीएस में खेल सकते हो। अगर आप गेमर हो, आपको 90 एफपीएस मिल रहा है तो ये जो फोन है आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है। ऐसे भी स्क्रीन रिकॉर्ड करके इस फोन में आराम से गेम खेल सकते हो बिना कोई दिक्कत के। ऐसे भी Redmi के अंदर भी आप गेम खेल सकते हो। ये जो फोन आता है MediaTek Dimensity की तरफ से 1080 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.6 गीगाहर्ट्ज में। इसमें आप PUBG मोबाइल जैसा गेम को 60 एफपीएस में खेल सकते हो। देखो यार 60 एफपीएस और 90 एफपीएस में जैसे डिफरेंस रहने वाला है, आपको परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। लेकिन आपको चाहिए एक अच्छा कैमरा वाला फोन, तो आपके लिए कौन सा फोन बेस्ट रहने वाला है? ऑब्वियसली भाई Redmi, क्योंकि जो फोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर रहने वाला है 200 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रावाइड और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। इस फोन की बैक कैमरा में OIS रहने वाला है। और iQOO का फोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 64 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। इसमें भी OIS रहने वाला है। आप दोनों फोन की बैक कैमरा से 4K में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। दोनों फोन का जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है 16 मेगापिक्सल। अगर आप लो लाइट में वीडियो रिकॉर्ड करते हो, फोटो खींचते हो, तो आपके लिए परफेक्ट फोन रहने वाला है Redmi। अब बात करते हैं दोस्तों ये दोनों फोन के डिजाइन के बारे में।
कौन सा फोन का डिजाइन सबसे अच्छा रहने वाला है। तो यहाँ पर डिजाइन सबका अलग अलग चॉइस रहता है। मुझे तो iQOO Neo 6 का डिजाइन जो है सबसे अच्छा लगा है। ऐसे भी इसका जो फ्रेम है बहुत ही पतला होने वाला है, फोन हल्का होने वाला है, हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। पीछे की तरफ पॉलीकार्बोनेट बैक रहने वाला है जिसमें आपको मैट फिनिशिंग देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ ट्रिपल कैमरा सेटअप है, एलईडी फ्लैश है, iQOO का ब्रांडिंग है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है, सेंटर पंच होल रहने वाला है। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन है इसमें आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। Redmi का डिजाइन भी इतना बुरा नहीं है, जो फोन है देखने में काफी खूबसूरत रहने वाला है। इसका जो फ्रेम है वो पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, पीछे की तरफ आपको ग्लास बैक देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ ट्रिपल कैमरा सेटअप है, एलईडी फ्लैश है, Redmi का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये जो फोन आता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ, सेंटर पंच होल रहने वाला है। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन इसमें आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। तो आपके हिसाब से डिजाइन के मामले में कोई भी एक फोन को आप चूज कर सकते हो। रैम की तरफ देखा जाए दोनों फोन में आपको एट जीबी रैम देखने को मिल जाएगा, लेकिन स्टोरेज टाइप और स्टोरेज वेरिएंट की तरफ देखा जाए यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। Redmi के फोन में रहने वाला है टू फिफ्टी सिक्स जी वाला स्टोरेज जो आता है UFS two point two storage type के साथ, और iQOO के अंदर रहने वाला है वन ट्वेंटी एट जी वाला स्टोरेज जो आता है UFS three point one storage type के साथ, और दोनों फोन में L P D D R four X की रैम देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोनों फोन की अदर स्पेसिफिकेशन के बारे में। iQOO का फोन हाल फिलहाल में एंड्रॉइड 13 के ऊपर रन हो रहा है और इसमें फनटच ओएस आपको 12 देखने को मिल जाएगा। Redmi का फोन आता है एंड्रॉइड 12 के साथ और इसमें MIUI 13 देखने को मिल जाएगा। दोनों यूआई में आपको ढेर सारे फीचर्स देखने को मिल जाएगा, तो आपके हिसाब से आप कोई भी एक यूआई को चूज कर सकते हो। लेकिन यार दोनों फोन आता है 5G के साथ, दोनों फोन में आपको मल्टीपल 5G बैंड्स का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। ज्यादा बैंड्स का सपोर्ट रहने वाला है Redmi के अंदर। ये जो फोन आता है 10 बैंड्स 5G के साथ और iQOO का फोन आता है 4 बैंड्स 5G के साथ। ऐसे भी दोनों फोन में आप SD कार्ड को यूज नहीं कर सकते हो। दोनों फोन आता है 12 स्टीरियो स्पीकर के साथ, लेकिन Redmi के अंदर 3.5 mm ऑडियो जैक देखने को मिल जाएगा। हाँ, मुझे पता है आप लोग ज्यादा कंफ्यूज हो दोनों फोन की Battery लेकर, क्योंकि Redmi का फोन आता है 4980 mAh Battery के साथ और इनबॉक्स रहने वाला है 120 वाट की एडेप्टर जो 20 मिनट में फोन को फुल चार्ज कर देता है। और iQOO Neo 6 आता है 4700 mAh Battery के साथ और इनबॉक्स रहने वाला है 80 वाट का एडेप्टर जो फोन को फुल चार्ज कर देता है सिर्फ 35 मिनट में। लेकिन यार आपको अच्छा Battery बैकअप देखने को मिल जाएगा Redmi के अंदर, इसमें आपको ज्यादा mAh की Battery देखने को मिलेगा और इसका screen on time battery backup iQOO से थोड़ी सी बेहतरीन मिलता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों ये दोनों फोन से कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है और कौन सा फोन आपको परचेस करना चाहिए। पहला आपको आपका बजट को डिसाइड करना होगा। अगर आपका बजट रहता है Redmi को परचेस करने का तो आप Redmi का फोन परचेस कर लीजिए। जो फोन है भाई बहुत ही अच्छा सा फोन रहने वाला है iQOO Neo 6 है। अगर आपका मेन पर्पस है सिर्फ गेम, आपको गेम खेलना है और कुछ नहीं चाहिए, तो आप आंख बंद करके iQOO Neo 6 को परचेस कर लीजिए। ऐसे में मैं ज्यादा गेम नहीं खेलता हूँ, मेरे लिए कैमरा, डिस्प्ले, उसी के साथ साथ फास्ट चार्जर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मेरे लिए Redmi का फोन जो है सबसे अच्छा रहने वाला है। तो आपके हिसाब से कौन सा फोन बेस्ट हो रहा है और कौन सा फोन आप परचेस करने के लिए सोच रहे हो, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका ओपिनियन तो अलग-अलग होता है। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब।
अगर आप ज्यादा कंफ्यूज हो Redmi Note 12 Pro Plus और Nothing Phone 1 लेकर, तो आप इस वीडियो को जरूर देख सकते हो।